मैं तो क्याता हूँ कि कल के बजाए आज एलेक्शन हो जाए बीजेपी तयार है लोग बीजेपी को सपोर्ट करेंगे अवाम की जीत होगी बीजेपी की जीत होगी और अगली सरकार जमुक कश्मीर में भारतिये जंता पाटी की हो प्रचंड बहुमत के साथ धंपिंग सब्सक्राइब के साथ भीजेपी जीतेगी यहां का चीफ मनिस्तर भीजेपी का होगा सरकार भीजेपी की बनेगी जम्मुक कश्मीर में हम चाते हैं कि एलेक्शन का फैसला चलाएं जाए है हाली में हुए इलेक्शन में भारतिय जंता पार्टी की हैट्रिक के बाद अब जम्मु कश्मीर में भी राजनेतिक गर्मी जो है वो देखने को मिल रही है, कई तरह के सवाल जो है वो elections को लेकर उठाये जा रहे हैं, हर तरफ कहा जा रहा है कि अब वो समय आ गया है जब जम्मु कश्मीर में भी elections होने चाहिए, इस मामले और बाचित करने के लिए भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना मेरे साथ मौझूद है, सर सबसे पहले तो आपका भूछ स्वावित है, धन्यवाल आपका, क्या आप सोचते हैं जम्मु कश्मीर में elections को लेकर, क्योंकि अब सियासी गर्मी देखने को मिल रही है, हर तरफ कह रहे है, मद्यप्रदेश, राजस्थान और 36 गड़ में बीजेपी ने कमाल किया है, तिलंगाना में भी भारतिये जनता पार्टी की सिर्फ एक सीट थी, 9-10 सीटे महां बीजेपी ने जीती है, वहां अच्छा खासा वोट मत प्रतिशत भारतिये जनता पार्टी ने तिलंगाना में भी हासल किया है, और ये जो भारतिये जनता पार्टी की जीत हुई है, ये मोदी साहब जो काम कर रहे हैं गरीबों के, जो जईफू और बे सहरा लोगों की मदद कर रहे हैं मोदी साहब, और जो देश में डेवलेमेंट हो रही है, गाउं गाउं, शहर शहर, बिजली, पानी, सड़क, स्कूल, ह Germany, ये ये वो जीत है, मोदी साहब के काम की जीत है, और मोदी साहब देश की जनता के दिल में बसते हैं, इसलिए जनता ने दिल खोल कर मोदी साहब को अस्EMBLी ऐलक्षनस में भी वोड़ दिये, और दो हजार चूब़ीस में जब गजब swampा के इलक् प्रचंड बहुमत के साथ बीजेपी की चीत होगी अब की बार बीजेपी चार सो का आंकड़ा टच करेगी जो हमारा एंडिये एलाइन से हैं लेकिन जमू कश्मीर का क्या जमू कश्मीर की तो भरतिय जनाता पार्टी दो हजार चोवीस के लोकसभाद चुना जमू कश्मीर म पांच सीटे हैं जमूर्यासी उदुमपूर कठुवा डोड़ा अनंतनाग रजोरी पुंच स्रिनगर और भारामुला इन पांचों की पांचों सीटों पर पूरी ताकत के साथ हम चुनाव लड़ेंगे और जो मोदी साहब ने काम किये हैं जमू कश्मीर में गोल्डन कार् पांच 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 लाख एक एक साल में इलाज के लिए हर इनसान को गरीबों को फ्री मकान हर पंचायत में दो दो सो तीन तीन सो चार चार सो मकान गरीब किसानों के खाते में छेचे हजार गरीब बच्चों को स्कॉलरशिप स्कीम्स गरीबों को फ्री राशन और अगल जमू के दोगरे हो यद कश्वीरी हो, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इस मुशन के साथ, मोरी साविने काम किया है. पारलिमिट में भी हम जीतेंगे, और जब एस्पेंबली ऐलेक्शन सोंगे, तब भी बीजेपी जीतेगी, जो हमने काम किये हैं. हम जनता के बीच अपने काम लेके जाएगे हम जनता के बीच अपने काम लेके जाएगे हम चाहते हैं कि ये एलेक्शन का फैसला चला दो हो मैं तो चाहता हूँ आज फैसला हो जाएगे लेकिन ये फैसला मैंने नहीं लेना है एलेक्शन कमिशन अफ इंडिया ने करना है मैं जाता हूँ एक चीज और भी देखी पिछले दिनों एक चीज किए कि भारते जंता पार्टी की हैट्रिक दूसरी चीज थोड़ा और पिछे चलके अगर देखें तो लेफटेनेंट गवर्नर मनोर सिना कहते है कि एलेक्शन यहां से करवा के ही जाओंगा कहीं ऐसा तो नहीं ह है कि यह एक आने वाले समय कि प्रेडिक्शन है भारते जंता पार्टी अपनी तर्फ से पुरी पूरी पॉस्तिव है कि जीत के साथ ठंपिंग मेज़ारिटी के साथ बीजेपी जीतेगी यहां कच्छी वर्श्ट भीजेपी का होगा हमने जो लोगूं के काम किये हैं जो गरीबूं, जईफूं, दर्दमंदूं और बे सहरा लोगों की खिदमत मोधी साहम ने की है और जो डेवलिमेंट जमो कश्मीर में हो रही है लोग इसको वोड़ देंगे सब अमन, खुशाली, भाईचारा चाहते हैं क्या हिंदू, क्या मुसल्मान, क्या सिख, क्या इसाई सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास मैं तो कहता हूँ कि कल के बजाए आज election हो जाए BJP तयार है, लोग BJP को सपोर्ट करेंगे अवाम की जीत होगी, BJP की जीत होगी और अगली सरकार जमु कश्मीर में भारतिये जनता पाटी की होगी हाली में एक प्रोग्राम हमने देखा उस प्रोग्राम में इंटेलेक्चुल्स को भी बिठाया गया था साथ में हमने देखा कि एंटर्टेनर्स को भी बुलाया गया था intellectuals और entertainers दोनों को एक platform पे साथ में लाना जो यंगस्टर है यूथ है यह हमारे देश की power है दो जो youth youth power is nation's power और BJP की ताकत है यह यंगस्टर्स इसलिए इनके साथ हमारी meets होती है intellectual लोगों के साथ मिल्ट होती है मिलके रणनीती बनाते हैं मिलके काम करते हैं मिलकर देश को मजबूत करना है मिलकर देश को आगे बढ़ाना है मिलकर सबकी समस्याओं को समधान करना है बात रही इसी सब से related क्योंकि देखिए अब जगे की अगर बात की जाया वाजस्थान में सबको पता था कि उच नीच का बड़ा भेडवाव है तो भारते जंता पार्टी ने उस पर ध्यान दिया इस देश के नागरी के हम सब भाई वहने हैं और हमको मिलकर रहना तो जहां अब बाकी की स्टेट में भारती जंता पार्टी उन समस्याओं पर काम करेगी क्योंकि सब समस्याओं का समधान होगा सब समस्याओं का समाधान भारतिय जनता पार्टी करेगी BJP क्योंकि यह जनता की पार्टी है लोगों की अवाम की पार्टी है और हम लीडर नेता नहीं है हम सेवादार है अवाम के खिद्मतदार है हमने लोगों की खिद्मत करनी है खिद्मते खलक के जजबे से काम करते हैं खिद्मते खलक हमारे खून में है लोगों की खिद्मत गरीबों की खिद्मत जईफों की खिद्मत बे सहरा लोगों की खिद्मत जिनका कोई नहीं है उनकी खिद्मत जाते जाते मेरा आखरी सवाल रहेगा पिछले दिनों हमने देखा कि उम्र अब्दुला का एक statement आता है जिसमें वो कहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी और election commission दोनों साथ में मिले हुए हैं जमो कश्मीर में elections नहीं करवाना चाहते क्योंकि उनके भारतिय जनता पार्टी चाहती है कि election commission आज announce करे कि जमो कश्मीर में भारतिय जनता पार्टी पचास पार अब की बार जमो कश्मीर में भी मोधी सरकार अब की बार जमो कश्मीर में भारतिय जनता पार्टी का चीफ मिनिस्टर बीजेपी की सरकार अब की बार पचास पार और जमो कश्मीर में भारतिय जनता पार्टी का ही चीफ मिनिस्टर प्सक्रेवाद